हम तितलियों की तरह हैं जो एक दिन के लिए स्पंदन करती हैं और समझती हैं वे सदैव बनी रहेंगी। We are like butterflies who flutter for a day and think it is forever. मानव जीवन की क्षणभंगुरता पर यह अवलोकन कॉस्मोस नामक किताब से है, जिसके लेखक हैं प्रख्यात खगोलशास्त्री कार्ल सेगन। यह किताब, जो कि आज तक अंग्रेजी में लिखी विज्ञान की सबसे प्रचलित किताबों में से है, अनूठी इसलिए है क्योंकि जब यह प्रकाशित हुई थी, इसके साथ ही इसी नाम की एक टेलीविज़न श्रृंखला का भी प्रसारण हुआ था।
The cosmos is all that is, or ever was, or ever will be.
और कार्ल सेगन ने खुद इस श्रृंखला के तेरह प्रकरण पेश किए थे। हर प्रकरण किताब के एक अध्याय पर आधारित था। अस्सी के दशक में जब यह किताब और टेलीविज़न श्रृंखला आई थी, दुनिया बहुत अलग थी। तब कोई मोबाइल फ़ोन नहीं थे और स्मार्टफोन तो भूल ही जाइए। इंटरनेट भी नहीं था और यूट्यूब और फेसबुक का तो पूछिए मत। कलर टेलीविज़न दुर्लभ था और भारत में अधिकतर घरों में सपरिवार लोग ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न पर एकमात्र चैनल दूरदर्शन का ही आनंद लेते थे। पर जब दूरदर्शन ने कॉस्मोस सीरीज का प्रसारण शुरू किया, कार्ल सेगन घर घर में प्रचलित हो गए और उन्होंने भिन्न वैज्ञानिक अवधारणाओं, जिनके बारे में वे इस श्रृंखला में सरोष के साथ बोलते हैं, के लिए कई उच्च कक्षाओं के विद्यार्थियों को प्रेरित कर उनमें इन वैज्ञानिक विचारों को समझने के लिए आजीवन प्रेम जगाया। इस वीडियो श्रृंखला के हम दोनों रचयिता भी इनमें शामिल हैं। ऑस्ट्रेलिया के मैक्वायरी विश्वविद्यालय के प्रोफेसर डेविड क्रिश्चियन ने ब्रह्मांड की उत्पत्ति से लेकर आज तक के इतिहास का अध्ययन करने के बहुविषयीय प्रयास को एक नया नाम दिया, big history, यानी कि विशाल इतिहास। big history ब्रह्मांड, पृथ्वी, जीवन, विकास और मानवता से संबंधित भिन्न विषयों का मिश्रण है। big history के विषय पर आज अनगिनत किताबें, ऑनलाइन वीडियो और ऑनलाइन पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं। प्रोफेसर डेविड क्रिश्चियन का big history प्रोजेक्ट इन संसाधनों में सबसे लोकप्रिय संग्रह है। आज big history विषय दुनिया के कई स्कूलों और विश्वविद्यालयों में एक अनुशासित पाठ्यक्रम के रूप में मान्यता भी प्राप्त कर चुका है। Cosmos, formation of earth, origin of life, evolution of life और ह्यूमन हिस्ट्री जैसे शब्दों पर कुछ ही मिनटों की ऑनलाइन खोज तुमको ढेर सारे संसाधन दे देगी, जिनका अध्ययन कर तुम इन विषयों पर बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। शर्त यह है कि तुमको अंग्रेजी भली भांति आनी चाहिए। वह शिक्षार्थी जो इन विषयों पर हिंदी या प्रादेशिक भाषाओं में एक शुरुआती परिचय चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही सीमित संसाधन उपलब्ध हैं।
इस श्रृंखला के सृजन की हमारी प्राथमिक प्रेरणा यही है कि हम ब्रह्मांड के अद्भुत इतिहास जैसे रोमांचक विषय पर हिंदी में एक शुरुआती परिचय दे पाएँ। इसमें कोई शक नहीं कि इन विषयों के गहन अध्ययन के लिए अधिकतर संसाधन अंग्रेजी में ही उपलब्ध हैं और गहराई में जाने के लिए अंग्रेजी में निपुणता अनिवार्य ही हो जाती है। पर हम आशा करते हैं कि इस श्रृंखला के हर दर्शक को हम ब्रह्मांड के इतिहास से जुड़े भिन्न विषयों को और बेहतर समझने के लिए प्रेरित कर सकेंगे। इस श्रृंखला में इस परिचय के बाद छह प्रकरण हैं और हर प्रकरण में दो भाग हैं, ए और बी। हर प्रकरण का भाग ए लगभग 10 मिनट की अवधि का है और ब्रह्मांड की 1380 करोड़ वर्षों की लंबी समय रेखा में एक विशिष्ट अवधि का वैज्ञानिक विवरण और उस अवधि की विशद जानकारी देता है। सारे भाग ए एक दूसरे से जुड़े हैं और हर भाग पिछले भाग में जहाँ कहानी को छोड़ा गया था, लगभग वहीं से कहानी को और आगे बढ़ाता है। सारे भाग बी लगभग पाँच मिनट की अवधि के हैं और भाग ए में प्रस्तुत की गई घटनाओं, विचारों और अवधारणाओं से जुड़े खुले प्रश्नों से अवगत कराते हैं जो आज शोधकर्ताओं और वैज्ञानिक संस्थाओं को चुनौती दे रहे हैं। ऐसे सवाल और समस्याएँ जिनका शायद तुम में से कोई भविष्य में समाधान ढूंढ निकालेगा। एक महाविस्फोट, Big Bang, ने ब्रह्मांड को रचा। तारों ने आवर्त सारणी, पीरियोडिक टेबल के सभी तत्व गढ़े। 460 करोड़ वर्ष पूर्व एक सुपरनोवा विस्फोट के अवशेष से हमारे सौरमंडल का गठन हुआ। फिर कुछ भाग्यशाली परिस्थितियों ने पृथ्वी को रचा जिसमें उचित तापमान, तरल जल और जीवन के पनपने के लिए आवश्यक बाकी सारी सामग्री उपस्थित थी। 400 करोड़ वर्ष पूर्व रसायन विज्ञान के नियमों पर आधारित प्रतिक्रियाएँ कारण बनी महासागरों में पहली जीवित कोशिकाओं के सृजन का। ये कार्बन आधारित जैव रसायन संचालित साधारण कोशिकाएँ पृथ्वी पर उपस्थित सभी जैविक वस्तुओं की पूर्वज हैं। इसके बाद जटिल कोशिकाएँ विकसित हुईं और प्राकृतिक चयन, नेचुरल सिलेक्शन की प्रक्रिया ने जैव विविधता, बायोडायवर्सिटी को विस्तृत कर दिया। पहले कुछ धीरे, फिर चौवन करोड़ वर्ष पूर्व कैम्ब्रियन विस्तार के दौरान तीव्र गति से। मीजोजोइक कल्प में शिकारी और शिकार, प्रेडेटर और प्रे की प्रतिस्पर्धा ने कई भयानक जानवरों को रचा। फिर 25 करोड़ वर्षों तक भीम सरट, डायनासोर्स ने पृथ्वी पर राज किया, पर 6.6 करोड़ वर्ष पूर्व वे विलुप्त हो गए और स्तनधारी मैमल्स को गद्दी हासिल हुई। 3.4 करोड़ वर्षों पूर्व नरवानरों प्राइमेट्स में सम्मुख अंगूठा अपोजेबल थंब विकसित हुआ और साठ हजार वर्ष पूर्व होमो सेपियंस में भाषा और अमूर्त सोच लैंग्वेज एंड एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की योग्यता कारण बनी आज बुद्धिमान जीवन के पृथ्वी पर आधिपत्य का।
हम मनुष्यों ने जीवन की खोज के लिए हमारे सौरमंडल के अन्य ग्रहों में अंतरिक्ष यान, स्पेस प्रोब्स भेजे हैं। हम ब्रह्मांड में कोई दूर स्थित अलौकिक सभ्यता, एलियन सिविलाइजेशन के द्वारा भेजे संकेत को भी खोज रहे हैं और ब्रह्मांड में हो रही कई अद्भुत घटनाओं की आज हमें गहरी समझ भी है। परंतु साथ ही हम स्थायी जलवायु परिवर्तन, इरिवर्सिबल क्लाइमेट चेंज के रचयिता बन अपने ग्रह के लिए भारी संकट का कारण भी बन सकते हैं। पिछले 400 करोड़ वर्षों में पृथ्वी पर जीवन कई विनाशकारी परिस्थितियों का सामना कर बना रहा है, परंतु एक प्राणी, यहाँ तक कि एक पूरी प्रजाति, स्पीशीज की उत्तरजीविता, सर्वाइवल के लिए जीवन अत्यंत नाजुक सिद्ध हुआ है। आज खाद्य श्रृंखला, फूड चेन के सबसे ऊपर विराजमान हम मनुष्यों का उत्तरदायित्व है कि हम पृथ्वी पर बनी अत्यंत सुंदर मगर भंगुर, फ्रेजाइल जैव विविधता को बनाए रखें। इस श्रृंखला के अंत तक तुम इन सभी विचारों से अवगत हो जाओगे और तुम्हें ब्रह्मांड के अद्भुत इतिहास में घटी सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं की वैज्ञानिक समझ की एक झलक भी मिल जाएगी। इस श्रृंखला में 1380 करोड़ वर्षों में इस विशाल इतिहास का मजा लेते हुए तुम देखोगे कि हम लगातार भिन्न विषयों से जूझ रहे होंगे, जैसे कि भौतिक विज्ञान, फिजिक्स, रसायन शास्त्र, केमिस्ट्री, जीव विज्ञान, बायोलॉजी, भूविज्ञान, जियोलॉजी और इतिहास, हिस्ट्री। हम इन विषयों के विशिष्ट क्षेत्रों का जिक्र भी करेंगे, जैसे कि ब्रह्मांड विज्ञान, कॉस्मोलॉजी, खगोल भौतिकी, एस्ट्रोफिजिक्स, कार्बनिक रसायन शास्त्र, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, कोशिका जीव विज्ञान, सेल बायोलॉजी, प्राणी शास्त्र, जूलॉजी, विकासवादी जीव विज्ञान, एवोल्यूशनरी बायोलॉजी और जीवाश्म विज्ञान, पेलियोन्टोलॉजी। अगर तुम्हारी जिज्ञासा तुम्हें जिन विषयों के बारे में इस श्रृंखला में चर्चा हुई है उनमें से कुछ विषयों में और गहराई में जाने के लिए प्रेरित करेगी तो तुम और उन्नत विशेषज्ञताओं से भी अवगत होगे। उदाहरणतः क्वांटम भौतिकी, क्वांटम फिजिक्स, गुरुत्व भौतिकी, ग्रेविटेशन, ग्रह यांत्रिकी, प्लैनेटरी मैकेनिक्स, आनुवांशिकी, जेनेटिक्स, मानव विज्ञान, एंथ्रोपोलॉजी, तंत्रिका विज्ञान, न्यूरोसाइंस इत्यादि। स्कूल की औपचारिक शिक्षा शायद पाठ्यक्रम पूरा करने और परीक्षाओं पर जोर के कारण इन विषयों को ऐसे प्रस्तुत करती है जैसे कि ये एकदम अलग हैं और इनका एक दूसरे से कोई सरोकार नहीं है। मगर हम आशा करते हैं कि इस श्रृंखला के अंत तक तुम्हें आभास हो जाएगा कि पाठ्यक्रम की यह सीमाएं केवल सतह पर हैं और मानव के वैज्ञानिक प्रयासों में एक आश्चर्यजनक निरंतरता, कॉन्टिन्यूटी है। विज्ञान ऐसी परियोजना नहीं जिसका एक निश्चित अंत है। विज्ञान हमेशा विकसित होता रहता है और दो भिन्न प्रतीत होते विषयों के बीच हमेशा एक नई विशेषज्ञता छिपी मिलती है। इसके अच्छे उदाहरण हैं जैव रसायन, बायोकेमिस्ट्री, खगोल जीव विज्ञान, एस्ट्रोबायोलॉजी और विकासवादी आनुवांशिकी, एवोल्यूशनरी जेनेटिक्स। पृथक विषयों के बीच के संबंध को समझकर जटिल समस्याओं के नवीन समाधान सोच पाना एक Kalateet जीवन कौशल है।
हम उम्मीद करते हैं कि ब्रह्मांड के अद्भुत इतिहास की यह कहानी तुम्हें दिलचस्प लगेगी, पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी, तुम में सीखने की चाह हमेशा तीव्र रहेगी।